अच्छा बेटा, हमारा जो क्वेश्चन आज मैं लिखता हूँ कि टॉपिक इज़ मोल। बेटा कल हमने सिर्फ ये चीज़ सीखी थी कि किसी भी चीज़ का जो एक मोल होता है that is equal to its atomic mass या मॉलिक्यूलर मैस या फार्मूला मैस। फॉर एग्जांपल जी, मैं उस चीज़ को फिर रिवाइज कर देता हूँ जल्दी से कि one mole, one mole of oxygen, फिर मैं नीचे लिखता हूँ one mole of O two, फिर मैं नीचे लिखता हूँ वन मोल ऑफ वाटर, फिर मैं नीचे लिखता हूँ बेटा one mole of N A C L. अब मैं ज़रा आपको इनमें फ़र्क बताता हूँ कि आपने क्या करना है बेटा। यहाँ मैंने लिखा है वन मोल ऑफ ऑक्सीजन। बेटा ऑक्सीजन का एटॉमिक मास क्या होता है जी बेटा? ऑक्सीजन का एटॉमिक मास कितना होगा? ऑक्सीजन
सिक्सटीन।
16 ग्राम्स, ठीक है, और 16 ग्राम्स मेक्स 1 मोल, ठीक है, और 1 मोल के अंदर पार्टिकल्स कितने आएंगे? 6.02 इंटू टेन की पावर 23। अब मैं यहाँ पर स्पेसिफाई करूँगा भाई, क्योंकि हमें मुझे पता है पार्टिकल्स जो है ना, पार्टिकल्स में भी एटम, एटम भी हो सकते हैं, पार्टिकल्स बेटा मॉलिक्यूल भी हो सकते हैं, पार्टिकल्स बेटा फार्मूला यूनिट्स भी हो सकते हैं, और पार्टिकल्स बेटा आइंस भी हो सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर 6.02 10 की पावर 23 तो लिख दिया, लेकिन मुझे ये बताएं ये क्या हैं? एटम्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं, आइंस हैं, फार्मूला यूनिट है, ये कौन बताएगा भाई? इस ऑक्सीजन को देखें गौर से, ये ऑक्सीजन एटम है या मॉलिक्यूल है जी? जी बेटा ये ऑक्सीजन क्या है, एटम है या मॉलिक्यूल है? जी क्या कहते हैं जी इस ऑक्सीजन के बारे में? इज इट एटम और मॉलिक्यूल?
सर ये एटम है।
एटम है, तो आपको आगे लिखना है एटम्स। इसी तरीके से अगर मैं ये पूछता हूँ जी 1 मोल ऑफ ओ टू, इसका कितना मैस होगा ऑक्सीजन का, ओ टू का, तो आप क्या करेंगे, पीरियोडिक टेबल से देखेंगे कि एक ऑक्सीजन का मैस 16 है, यहाँ पर 2 हैं, तो that is equal to 32 grams, लेकिन है तो 1 मोल ना, तो 1 मोल के अंदर पार्टिकल्स कितने आते हैं, 6.02 10 की पावर 23। लेकिन अब आप ये देखें, इज इट एटम और molecule? O two is a molecule, तो यहाँ पर आपको आगे मॉलिक्यूल लिखना है बेटा। ये ज़रा डिफ्रेंशिएट करते जाए मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ पर।
क्योंकि ऑक्सीजन एटम की फॉर्म में था तो आप एवोगैड्रोस नंबर के आगे एटम्स लिखेंगे। This is the Avogadro's number 6.02 10 की पावर 23। ये एवोगैड्रोस एक साइंटिस्ट था, उसने सब फर्स्ट टाइम बताया था, तो इसलिए ये उसी के नाम पर है बेटा ये नंबर। इसी तरह नेक्स्ट एग्जांपल में मैंने O2 लिखा, O2 is a molecule, तो मैं क्या करूंगा कि जो एवोगैड्रोस नंबर है 6.02 10 की पावर 23, उसके आगे मॉलिक्यूल लिख दिया। नेक्स्ट सी 1 मोल ऑफ वाटर। अब वाटर का कितना मैस होता है देखें, वाटर का आपने फार्मूला मैस निकालना है। कल आपने, अ, आपको सिखाया था ना फार्मूला मैस कैसे निकालते हैं। देखें ये एच टू ओ है, there are 2 hydrogen and 1 oxygen. Hydrogen का एटॉमिक मास 1 होता है, ऑक्सीजन का एटॉमिक मास 16, तो ये कितना हो जाएगा 16 प्लस 2 18। तो ये आपके पास बेटा 18 ग्राम्स है। मतलब 18 ग्राम बेटा आप वाटर मेजर करें ना, 18 ग्राम वाटर, तो वो कितने मोल के इक्वल हो जाएगा, 1 मोल के इक्वल आएगा। और 1 मोल में पार्टिकल्स कितने आते हैं, तो आपने ये लिखना है 6.02 10 की पावर 23। अब पार्टिकल्स को स्पेसिफाई करना है बेटा आपने कि ये पार्टिकल्स आइंस हैं, एटम्स हैं, मॉलिक्यूल्स हैं या फार्मूला यूनिट हैं। बताएं जी क्या है यहाँ पर पार्टिकल्स? जी बेटा बताएंगे यहाँ पर पार्टिकल्स किस फॉर्म में है, आइंस, एटम्स, मॉलिक्यूल या फार्मूला यूनिट? जी बेटा, बेटा यहाँ पर ये एच टू ओ को आप किस कैटेगरी में रखेंगे, आयन की कैटेगरी में, एटम की कैटेगरी में, मॉलिक्यूल की कैटेगरी में या फार्मूला यूनिट की कैटेगरी में?
Formula unit.
क्यों भाई, फार्मूला यूनिट तो आयनिक कंपाउंड के लिए होता है। Is it not a molecule? H two O molecule, तो बेटा इसको मॉलिक्यूल कहेंगे, molecule.
Molecule है सर।
Covalent compounds are made up of molecule, water is a covalent compound, तो ये मॉलिक्यूल से मिलके बना होगा। फार्मूला यूनिट मैं भी आपको बताता हूँ कहाँ यूज करेंगे। 1 मोल ऑफ एन ए सी एल, जरा इसका मैस बताएं ना, फार्मूला मैस। सोडियम का होता है 23, क्लोरीन का होता है 35.5, तो आप अगर इसको सम कर दें तो ये बनेगा 58.5। तो 58.5 ग्राम बेटा आप एन ए सी एल ले लें तो that will make 1 mole, और एक मोल में पार्टिकल कितने आते हैं 6.02 10 की पावर 23। अब आपने ये देखना है कि जो एन ए सी एल है, is it ion, atom, molecule या फार्मूला यूनिट। तो याद रखें बेटा जो आयोनिक कंपाउंड्स होते हैं, आयोनिक कंपाउंड वो मॉलिक्यूल से मिलके नहीं बने होते, वो दो यूनिट से मिलके बने होते हैं। कौन सी दो यूनिट्स? एक पॉजिटिव यूनिट और एक नेगेटिव यूनिट। तो इसके अंदर जो फार्मूला यूनिट है वो दो हैं, एक सोडियम आयन और एक क्लोराइड आयन। तो आयोनिक कंपाउंड के लिए आप मॉलिक्यूल का वर्ड यूज़ नहीं करेंगे, फार्मूला यूनिट का वर्ड यूज़ करेंगे। जिस तरह आप बोलते हैं ना कि वाटर का एक मॉलिक्यूल, इसी तरह आयोनिक कंपाउंड के लिए क्या बोलते हैं कि एन ए सी एल का एक फार्मूला यूनिट, ठीक है।
तो बेटा इनमें डिफ्रेंशिएट कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे? एटम मॉलिक
सर ये बात रिपीट कर सकते हैं? मैं थोड़ा लेट आया था।
हाँ बेटा मैं ये कह रहा हूँ कि ये जो आयोनिक कंपाउंड है, क्या ये इससे मिलके नहीं बने होते? पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन से इस तरीके से? देखें ज़रा, ऐसे मिलके बने होते हैं ना बेटा आयोनिक कंपाउंड।
जी सर।
तो मैं अगर ये पूछूँ कि ये जो आयोनिक कंपाउंड का स्ट्रक्चर है, ये आयोनिक कंपाउंड कौन से दो यूनिट से मिलके बना है, तो आप क्या बताएँगे? आप कहेंगे सर एक पॉजिटिव यूनिट है और एक नेगेटिव यूनिट है, इससे मिलके बना हुआ है आयोनिक कंपाउंड। तो इसलिए आयोनिक कंपाउंड के लिए हम जो टर्म यूज़ करते हैं कि ionic compounds are made up of formula units, कि ये दो यूनिट से मिलके बनते हैं और उन यूनिट्स को आप फार्मूला यूनिट कहते हैं और उनमें एक पॉजिटिव यूनिट होगी और एक नेगेटिव यूनिट होगी। जबकि जो कोवेलेंट कंपाउंड होते हैं ना बेटा, कोवेलेंट लाइक वाटर, तो covalent compounds are made up of molecules. Covalent compound molecule से मिलके बनते हैं और आयोनिक कंपाउंड इस तरह पॉजिटिव और नेगेटिव यूनिट से मिलके बनते हैं। ये बात बेटा मैंने बताई है, क्लियर है ये?
जी सर।
अच्छा बेटा अब, अब हम आगे क्वेश्चंस की तरफ आते हैं जी। अभी तक मैंने जो चीज़ बताई है फिर सुन लें कि एक मोल, जिस तरह हम डेली लाइफ में यूनिट यूज़ करते हैं डजन, डजन मीन ट्वेल्व, इस तरह केमिस्ट्री में हम जो बेटा यूनिट यूज़ करते हैं वो है मोल। और एक मोल में पार्टिकल कितने आते हैं? एवोगैड्रोस पार्टिकल। एवोगैड्रोस पार्टिकल कितने होते हैं? Six point zero two ten की पावर ट्वेंटी थ्री। और ये पार्टिकल्स आप कैसे कैलकुलेट करते हैं बेटा? किसी भी एलिमेंट का जो एटॉमिक मास होगा या मॉलिक्यूलर मास होगा या formula mass, that is equal to one mole. आप देख सकते हैं ऑक्सीजन एटम के एक मोल का कितना मैस है? सिक्सटीन। ऑक्सीजन मॉलिक्यूल के एक मोल का कितना मैस है? थर्टी टू। वाटर मॉलिक्यूल के एक मोल का कितना मैस है? एटीन। और एन ए सी एल के फार्मूला यूनिट के एक मोल का कितना मैस है? फिफ्टी एट पॉइंट फाइव। तो बेसिकली आप एटॉमिक मैस को सम करते हैं, वो आपका एक मोल बना देता है। तो बेटा मैं न्यू पेज ओपन कर रहा हूँ और उसमें फर्स्ट क्वेश्चन मैं ये लिखता हूँ कि फाइंड दी, अभी जो हम बेटा क्वेश्चन करने जा रहे हैं वो क्वेश्चन कन्वर्जन है, मोल मैस कन्वर्जन, कि आप मोल को मैस में कैसे कन्वर्ट करेंगे और मैस को मोल में कैसे कन्वर्ट करेंगे। तो ये मोल मैस कन्वर्जन बेटा हम करने जा रहे हैं। अच्छा ये कैसे होगी? क्वेश्चन मैं लिखता हूँ पहले कि find the mass in 0.26 moles of NaOH।
बेटा ये क्वेश्चन है जी, आप लोगों ने बिल्कुल फॉर्मूले की तरफ तो जाना ही नहीं है, क्वेश्चन को रीड करें कि आपने मैस फाइंड आउट करने हैं, फाइंड द मैस, और what is given, moles are given. ठीक है भाई, ये दो चीज़ें हैं जी आपके पास। तो अब आप यहाँ देखें, एक आपके पास गिवन है और एक आपके पास रिक्वायर्ड है। गिवन क्या है बेटा आपके पास? आपके पास जो चीज़ गिवन है दैट इज मोल। क्वेश्चन में आप देखें मोल इज गिवन, और बेटा रिक्वायर्ड क्या है आपको? आपने मैस फाइंड आउट करना है, तो मैस आप रिक्वायर्ड के नीचे लिख दें। और किस कंपाउंड की बात हो रही है जी? एन ए ओ एच की। जब भी बेटा क्वेश्चन स्टार्ट करें वन मोल से स्टार्ट करें कि एक मोल एन ए ओ एच का कितना मैस होगा जी, ठीक है। तो हमें देखें एक मोल एन ए ओ एच का कितना मैस होगा जी, one mole of N A O H, इसका मैस कितना है? मैस यहीं पर निकाल लेते हैं जी हम। सोडियम का होता है ट्वेंटी थ्री, ऑक्सीजन का होता है जी सिक्सटीन, ऑक्सीजन का है भाई सिक्सटीन और हाइड्रोजन का है वन। तो बेटा इसको आप सम कर लें, twenty three plus sixteen plus one, तो दैट इज इक्वल टू फोर्टी। तो बेटा ये आपके पास फोर्टी आ जाएगा जी, ठीक है। कि एक मोल, बेटा देखें एक मोल एन ए ओ एच का कितना मैस है, फोर्टी ग्राम। ऐसी है ना बेटा, इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? ये जो मैंने फर्स्ट रेशो यहाँ बनाई है कि एक मोल एन ए ओ एच का फोर्टी ग्राम मैस है।
नहीं सर।
अच्छा, वो कितने मोल का पूछना चाह रहा है भाई आपसे?
Zero point two six.
तो आप क्या करें, ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स मोल के नीचे लिखें ज़ीरो पॉइंट टू सिक्स मोल्स, और इसका मैस कितना है ये हमने फाइंड आउट करना है, एक्स, यहाँ से एक्स कर दें। अब बेटा आपने सिंपल क्रिस क्रॉस करना है, क्रिस क्रॉस करेंगे आपके पास आंसर आ जाएगा। इसको इधर लेके जाएं, इसको इधर लेके जाएं, तो आपके पास जो अब नई इक्वेशन बनेगी x is equal to forty into zero point two six, ये आपके पास बेटा आ जाएगा। तो एक्स क्या है, मैस है बेसिकली, इसको आप मल्टीप्लाई कर लें बेटा मैस आ जाएगा। X is basically mass of N A O H. बेटा क्या आंसर आ रहा है जी,
Ten point four sir.
Ten point
Ten point four.
Four, ये बेटा आपका आंसर है। इस तरह मैं अभी एक और क्वेश्चन देता हूँ बेटा, वो आप लोग करेंगे। मैं न्यू पेज ओपन कर लूँ भाई?
जी सर कर लें।
अच्छा, फाइंड दी, बेटा अभी मुश्किल क्वेश्चन की तरफ भी आएंगे, ठीक है, अभी आहिस्ता आहिस्ता, ठीक है, आप ये ना समझें सर ये तो इतने आसान है, ये आप अभी मुश्किल की तरफ भी आते हैं। Find the moles in 260 grams of glucose. Glucose होता है बेटा C six H twelve O six.
बेटा अजान हो रही है, आप लोग इसको खुद करें, मैं अभी आगे नहीं बोलूँगा। अच्छा बेटा देखिए इस क्वेश्चन में वो कह रहा था कि find the moles in 260 gram of glucose. तो पहला काम मैंने देखा है कि गिवन क्या है और रिक्वायर्ड क्या है। बेटा गिवन आपके पास यहाँ पर मैस था, ठीक है, तो गिवन के नीचे मैंने मैस लिख दिया है और रिक्वायर्ड क्या है मोल। और जब भी क्वेश्चन सॉल्व करना है हमेशा एक मोल से स्टार्ट करना है कि एक मोल ग्लूकोज का क्या मैस होगा। तो बेटा वन मोल ऑफ ग्लूकोज का मैस मैंने ये निकाल लिया, उसका फार्मूला मैस। ग्लूकोज का जो फार्मूला मैस होता है बेटा, या किसी भी कंपाउंड का जो फार्मूला मैस होता है वो वन मोल के इक्वल होता है। ये बात सबको पता है बेटा या नहीं? कोई ऐसा बच्चा तो नहीं है जिसको ये बात ना पता हो कि formula mass of any compound makes one mole? ये बात सबको पता है ना बेटा?
पता सर।
ठीक है, तो मैंने बेटा एक मोल ग्लूकोज का मैस कितना निकाल लिया, 180 ग्राम।
तो मुझे ये समझ आई है कि अच्छा 180 ग्राम लेंगे तो वन मोल बनेगा, तो 260 ग्राम बेटा कितना बनाएगा? तो 260 ग्राम मैस के नीचे मैस लिखें, 260 gram makes how many moles x. तो यहाँ से आपने एक्स बेटा फाइंड आउट करना है, तो क्रिस क्रॉस कर लें, इस एक्स को इधर ले जाएं और इसको इधर ले जाएं, तो ये आपके पास बन जाएगा x into one eighty is equal to two sixty into one, और एक्स फाइंड आउट करना है तो 260 डिवाइडेड बाय 180 आपके पास आंसर आ जाएगा जी।
1.4।
जी बेटा आपको ये मैं अभी ना आपसे मैं एक वर्कशीट शेयर करूंगा, वो वर्कशीट जो है इस लिहाज से बहुत अच्छी है मोल की, जो मैंने मोल की वर्कशीट बनाई है उसमें बेटा मैंने इस तरह क्वेश्चन नहीं डाल दिए कि अंधाधुन हर क्वेश्चन उसमें फेंका हुआ नहीं। मोल की वर्कशीट के अंदर मैंने सब टॉपिक्स बनाए हुए हैं, सब टॉपिक्स इस तरीके से कि मोल मैस कन्वर्जन, वो क्वेश्चन जिसमें मोल को मैस में कन्वर्ट करना है और मैस को मोल में, वो क्वेश्चन मैंने अलहदा किए हुए हैं। परसेंटेज यील्ड वाले आपको अलहदा क्वेश्चन किए हुए हैं, आइसोटोपिक अबंडेंस वाले क्वेश्चन अलहदा हैं, जिसमें एम्पिरिकल मॉलिक्यूलर फार्मूला निकालना है वो क्वेश्चन अलहदा किए हुए हैं। और इसी तरह टॉपिक वाइज, सब टॉपिक वाइज मैंने वो मोल की वर्कशीट बनाई है। अभी हम थोड़े से क्वेश्चन ये कर लें तो मैं आपको ये मोल की वर्कशीट आप लोगों से शेयर करता हूँ। और बेटा ये बात ज़हन में रहें, जिस दिन एकेडमी खुलेगी, जिस दिन मुझे आप उस दिन क्लास नहीं होगी, जिस दिन जिस दिन एकेडमी में आप आएंगे ना फर्स्ट डे, उस दिन क्लास नहीं होगी बेटा, मैं आगे नहीं पढ़ाऊंगा, मैं सिर्फ आपके टॉपिकल चेक करूंगा भाई कि जो आपको मैं सेंड करता जा रहा था केमिकल बॉन्डिंग के, एनर्जेटिक्स के और एटॉमिक स्ट्रक्चर के, तो मैं ये देखूंगा आया वो कंप्लीट है या नहीं है। तो ये बात ज़हन में रखें, उसको कंप्लीट करें, ठीक है। अच्छा बेटा अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं लिखता हूँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन ये आप इसी तरीके से हेडिंग बेटा दे देते जाएंगे। दो क्वेश्चन मैं अभी तक आपको करा चुका हूँ और दोनों क्वेश्चन किस हेडिंग के अंदर आ रहे हैं, मोल मैस कन्वर्जन में आ रहे हैं कि आपने मोल को कैसे कन्वर्ट करना है और मैस में कैसे कन्वर्ट करना है।
It's one o'clock.
अब बेटा मैं आगे चलता हूँ, अब आते हैं जी कि मोल से बेटा मोल से आपने मॉलिक्यूल्स कैसे फाइंड आउट करने हैं और फिर आगे एटम्स की तरफ कैसे जाना है जी। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि मोल से मॉलिक्यूल कैसे फाइंड आउट करेंगे और फिर एटम्स की तरफ कैसे आएंगे। तो मेरा क्वेश्चन अब ये है, क्वेश्चन आप लोग लिख लेंगे कि how many how many atoms are there in 11 gram of propane.
देखिए केमिस्ट्री के अंदर ना बेटा आपको एक चीज़ बता दूं कि आपकी जो बेसिक यहाँ करेंसी होगी वो मोल होगी। जिस तरह आप बाकी दुनिया में अगर आपने कहीं ट्रैवल करना है तो आप करेंसी चेंज कराते हैं ना, आप कहते हैं डॉलर्स हम हम ले लेंगे। तो केमिस्ट्री के अंदर जो कैलकुलेशन की करेंसी है, जो यूनिट है, वो मोल है। आपके पास जब भी क्वेश्चन आए आप पहले यूनिट को, जो भी यूनिट उसने यूज़ की हुई है, देखिए यहाँ पर उसने मैस को यूज़ किया हुआ है, तो आप इसको पहले मोल में कन्वर्ट करेंगे तब आगे काम चलेगा, अदरवाइज़ काम नहीं चलेगा। बेटा पहला काम जो मैं यहाँ करने जा रहा हूँ कि इस फर्स्ट स्टेप में साइड पर लिख साइड पर लिखता भी जा रहा हूँ कि स्टेप्स क्या हैं जी इसमें, कि जो मैस उसने दिया हुआ है मैं इसको बेटा मोल में चेंज करूँगा। तो स्टेप नंबर वन, मैस को मोल में चेंज करना है। तो मेरे पास बेटा गिवन और रिक्वायर्ड, गिवन क्या है और रिक्वायर्ड क्या है। गिवन है यहाँ पर बेटा मैस, कौन सा बच्चा है ये, अच्छा बेटा देखिए मुझे आज समझ आई है कि पिछले दो वीक्स, पिछले पूरा एक वीक जो है ना हमारी क्लास की स्ट्रेंथ बहुत कम रही है। इसका मतलब है कि आप लोग सुबह मतलब सोते रहे हैं और अक्सर बच्चों ने क्लासेस अटेंड नहीं की, तो आज क्लास थोड़ी सी लेट आई है तो आज आप लोग भी क्लास में सारे आ गए हैं। तो बेटा इस तरह मत करें, इस तरह मत करें, क्लास कोई भी एक क्लास मिस ना करें। अगर आपने एक भी क्लास मिस करेंगे तो आपको बहुत उसका लॉस होगा, ठीक है। और दूसरी चीज़ मैं भी आपको फिर ये दरमियान में लेक्चर रोक के बता रहा हूँ कि अभी जो हमने बेटा ये काम शुरू किया है, मैंने आपको टॉपिक बता दिया है कि नेक्स्ट वीक में जो हमारी दो एक्स्ट्रा क्लासेस हैं उसके लिए टॉपिक्स आप आपने जो तैयार करना है टॉपिक, उसका नाम है रिडॉक्स। तो अब भी अगर आप अभी तक आप अगर सीरियस नहीं थे तो फिर भी अफोर्डेबल है बात। अगर अब भी आप सीरियस नहीं होंगे ना इसके बाद, जब 120 डेज सिर्फ रह गए हैं, और अगर आप अब भी सीरियस नहीं होते तो फिर बात बहुत ख़तरनाक है और फिर हमारे हाथ से बात निकल जाएगी बेटा। अभी भी टाइम हमारे हाथ से नहीं निकला, ठीक है। तो अभी भी आप अगर सीरियस हो जाते हैं और स्टडीज़ की तरफ ध्यान देते हैं और डेली बेस पे डेली काम करते हैं तो इंशाल्लाह उम्मीद है आपका अच्छा ग्रेड आएगा। लेकिन अगर ये चार महीने हैं बेटा, सिर्फ सिर्फ चार महीने हैं। देखें जनवरी टेंथ आ गई है, फेबरुअरी, मार्च, अप्रैल और थोड़ा सा हिस्सा ये जनवरी का है। अगर इन साढ़े तीन महीनों में आपने थोड़ी सी मेहनत कर ली ना तो आगे आप पछताएंगे नहीं। जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा ना, अभी देख लें आप, परसों रिजल्ट आ रहा है ना बेटा, मंडे को रिजल्ट आ रहा है एएस का, फिर उस टाइम आप देखें कि उस टाइम बच्चे कितने परेशान होते हैं और सोच रहे होते हैं जी हम थोड़ी सी मेहनत कर लेते तो ये ना होता। तो अभी टाइम है वो मेहनत करने का, ठीक है। अभी ये टाइम मत ज़ाया करें बेटा, आपको मैं बार बार कह रहा हूँ, क्लास मिस ना करें। एक क्लास मिस करते हैं तो, तो इसका बड़ा नुकसान होता है बेटा। अच्छा अब बेटा हम क्वेश्चन पे वापस आते हैं जी कि इस क्वेश्चन के अंदर आपने क्या करना है।
मोल को एटम्स तक लेकर जाना है और उसने हमें मोल भी नहीं दिए हुए बल्कि मैस दिया हुआ है। तो पहला काम हम ये करेंगे कि मैस को मोल में चेंज करेंगे, मोल को मॉलिक्यूल में चेंज करेंगे और मॉलिक्यूल्स को एटम्स में चेंज करेंगे। ये हमने बेटा सारे काम करने। तो पहला काम मैस को मोल में चेंज करते हैं। तो हम गिवन और रिक्वायर्ड मैंने लिख दिया है। क्वेश्चन में आप देखें कि हमें क्या चीज़ गिवन है। आप देख सकते हैं 11 ग्राम, ये आपको बता रहा है कि हमारे पास मैस इज़ गिवन और रिक्वायर्ड हमारा क्या है, मोल। हमने मोल फाइंड आउट करना है। तो बेटा क्या करेंगे, आपको बताया है जब भी मैस मोल रिलेशन हो तो हमेशा एक मोल से स्टार्ट करते हैं कि एक मोल प्रोपेन। अच्छा प्रोपेन का फॉर्मूला लिख देता हूँ, अक्सर बच्चों को नहीं आता होगा, सी थ्री एच एट। तो बेटा पहला काम अब ये है कि हमने एक मोल प्रोपेन का मैस बताना है। कोई बच्चा मुझे बता सकते हैं जी एक मोल प्रोपेन का मैस कैसे निकलेगा? एक मोल प्रोपेन का मैस कैसे निकलेगा जी? जी बेटा इसका क्या फाइंड आउट करेंगे तो एक मोल का मैस आ जाएगा, फार्मूला मैस। तो बेटा इसका फार्मूला मैस निकालते हैं जी। सी थ्री एच एट, तीन कार्बन है, एट हाइड्रोजन हैं, कार्बन का एटॉमिक मास ट्वेल्व, हाइड्रोजन का एटॉमिक मास वन, तो ट्वेल्व थ्री से कितना होता है थर्टी सिक्स प्लस एट कितना हो गया भाई, फोर्टी फोर।
सर इसको हम डायरेक्टली नहीं कर सकते।
कैसे बेटा, डायरेक्टली कैसे जी बेटा?
सर ये साइट पे वर्किंग शो करनी ज़रूरी है मतलब पेपर में?
नहीं बेटा, नहीं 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 नहीं, वर्किंग ये शो करने बिल्कुल लाजमी नहीं है, तो मैं आप लोगों के लिए कर रहा हूँ। अच्छा बेटा एक मोल में, बेटा एक मोल में 44 ग्राम्स हैं, तो बेटा अब आप इसको ऐसे देखें कि 44 ग्राम मेक्स वन मोल, 11 ग्राम में कितने मोल आएंगे भाई, 11 ग्राम में। तो 11 ग्राम के लिए अब आप यहाँ लिखें कि 11 grams makes how many mole, x mole. बेटा यहाँ से आप एक्स निकाल लें, क्रिस क्रॉस करें, x is equal to 11 divided by 44। तो आपके पास बेटा जो आंसर आएगा, क्या आंसर आएगा जी, 11 डिवाइडेड बाय 44, तो 0.25। ये बेटा मोल्स आ गए। देखिए आपको मैंने बताया ना, आपने पहला काम ये करना है कि आपके पास जो भी गिवन इंफॉर्मेशन है उसको कन्वर्ट करना है मोल के अंदर, ठीक है, उसके बगैर काम नहीं चलेगा। तो ये मोल में आपने कन्वर्ट कर दिया जी, पहला काम आपने कर लिया है। या ऊपर देखें, ऊपर मैंने ये स्टेप बताए हुए हैं कि मैस को मोल में चेंज कर दिया। अब क्या करना है बेटा, सेकंड स्टेप कि इस मोल को किस में चेंज करें, मॉलिक्यूल में। बेटा ये भी आपको पता होना चाहिए कि एक मोल के अंदर एक मोल वाटर का हो, ये प्रोपेन का है, sorry, one mole of propane बेटा एक मोल में कितने मॉलिक्यूल्स आते हैं बताएं जी, शाबाश। 6.02 10 की पावर 23 मॉलिक्यूल्स। एक मोल का यही मतलब होता है ना बेटा, एवोगैड्रोज। तो 1 मोल ऑफ C3H8 में इतने मॉलिक्यूल्स आ रहे हैं, ठीक है। आपने क्या बताना है? आपने बताना है कि 0.25 में कितने मॉलिक्यूल्स आएंगे, क्योंकि हम बेटा मोल को मॉलिक्यूल में कन्वर्ट करने जा रहे हैं ना। तो एक मोल में तो 6.02 आते हैं, लेकिन आपके पास तो एक मोल नहीं है, आपके पास 0.25 है। तो 0.25 मोल जो होंगे, 0.25 मोल ऑफ C3H8, इसमें कितने मॉलिक्यूल्स आएंगे जी? एक्स। ये आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ से बेटा आपने क्रिस क्रॉस करके इसकी वैल्यू फाइंड आउट करनी है जी अब, कि क्या आएंगे। बेटा कोई बच्चा इसको कैलकुलेट कर सकता है? Six point
Sir 1.505 into 10 power 23.
Six point zero two into zero point two five क्या आ रहा है बेटा? ठीक है जी, ठीक है जी।
1.505 into 10 power 23.
तो ये आपके पास जो बेटा एक्स आ रहे हैं 1.505 इंटू टेन की पावर 23 मॉलिक्यूल्स, ये बेटा आपने किया जी। अब बेटा इसके बाद थर्ड स्टेप क्या है, देखें हम यहाँ तक पहुँच चुके हैं जी। कहाँ तक कि आपने पहला काम क्या किया था बेटा, ये देखिएगा ज़रा ऊपर। आपने पहला काम ये किया कि इस मैस को मोल में चेंज किया, बिल्कुल ही आपके सामने है। सेकंड स्टेप बेटा आपने ये किया कि इस मोल को मॉलिक्यूल में चेंज कर दिया, ये है जी आपका सेकंड स्टेप। अब थर्ड स्टेप आपने इस मॉलिक्यूल से एटम की तरफ जाना है, थर्ड स्टेप ये है। तो बेटा आप देखिएगा ज़रा कि थर्ड स्टेप हम कैसे करेंगे। बेटा वन मॉलिक्यूल जो है, one molecule of C3H8, आप मुझे बता सकते हैं एक मॉलिक्यूल में टोटल एटम्स कितने हैं भाई? इस एक मॉलिक्यूल C3H8 में टोटल एटम्स कितने हैं जी बेटा? इस एक मॉलिक्यूल में टोटल एटम्स कितने हैं बताएं शाबाश। तीन कार्बन के एटम है और कितने हाइड्रोजन के एटम है? आठ। तो एट प्लस थ्री कितना हो गया भाई? इलेवन।
जी सर।
एक मॉलिक्यूल में इलेवन एटम्स हैं, लेकिन आपने एक मॉलिक्यूल का तो नहीं बताना ना बेटा, आपने तो इतने मॉलिक्यूल्स का बताना है जो ऊपर आपने फाइंड आउट किए हैं। तो यहाँ मैं लिखता हूँ 1.505 इंटू टेन की power twenty three molecules of C three H eight में कितने एटम्स आएंगे एक्स। तो यहाँ से बेटा आप एक्स की वैल्यू निकालेंगे, तो जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा x is equal to one point five zero five into ten की पावर ट्वेंटी थ्री इंटू इलेवन। बेटा आपका जो आंसर आ रहा है वो मैं ब्लू कलर से लिख रहा हूँ, वन पॉइंट सिक्स फाइव टेन की पावर ट्वेंटी फोर एटम्स। बेटा इसकी पिक्चर ले लें अगर नहीं लिखा तो। इसी तरह का भी मैं एक और क्वेश्चन कराता हूँ आपको, लेकिन पहले इस, इसको नोट कर लिया सब बच्चों ने? जी बेटा इसको नोट कर लिया सब बच्चों ने? हेलो,
जी सर।
अच्छा बेटा एक और क्वेश्चन इसी तरह का करते हैं, आप लोग करेंगे। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अच्छा बेटा आप लोगों के पास एक मिनट है, दो मिनट, एक मिनट है बस। इस एक मिनट के बाद फिर मैं सॉल्व करूंगा। आप लोग एक मिनट में जल्दी से अगर सॉल्व कर सकते हैं तो करें, ताकि आपका सेल्फ असेस भी हो जाए।
सर।
हो गया बेटा, चलें आप ज़रा चेक कर लें कि यही किया बिल्कुल। आपने कोई स्टेप बेटा मिस नहीं करना, ये नहीं है कि जी हम एक्सपर्ट हो गए सर हम ये नहीं लिखेंगे गिवन रिक्वायर्ड। आप इसी तरीके से बार बार करेंगे ताकि आपका हाथ बैठ जाए एक तरीके। ये स्टेप वन था, दिस इज स्टेप टू। अब स्टेप थ्री पर आ रहे हैं जी कि मॉलिक्यूल से एटम की तरफ कैसे जाना है। ये तो गिवन ही होगा ना, वन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर में कितने एटम्स है, ये तो अंडरस्टूड है ना बेटा। ये आप खुद देखेंगे कि वाटर के एक मॉलिक्यूल में तीन एटम है, दो हाइड्रोजन के एटम है और एक ऑक्सीजन का एटम है, तो थ्री एटम्स। सो इसको हम एज्यूम कर रहे हैं दिस इज गिवन एंड ये आपका, ये आपका गिवन है। लेकिन हमें फाइंड आउट कितने मॉलिक्यूल्स के लिए करना है, 5.29 के लिए। तो 5.29 इंटू टेन की पावर 23 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर, इसमें कितने एटम्स आएंगे, एक्स। तो यहाँ से बेटा आप इसको अब क्रिस क्रॉस करके निकाल लेंगे। 5.29 इंटू 3 तो ये आपके पास आ रहा है जी 15.87 इंटू टेन की पावर 23 एटम्स। लेकिन बेस्ट तरीका ये होता है कि आप इस पॉइंट को एक पीछे ले जाएं, तो 1.587 इंटू टेन की पावर 24 एटम्स। ठीक है जी, कोई मसला है इस क्वेश्चन में तो मुझसे पूछें, या ठीक है बेटा आगे चलें, या कोई प्रॉब्लम है इसमें? हाँ जी बेटा।
सर जी आगे चलें।
अच्छा बेटा, अब मैं थोड़ा सा मुश्किल क्वेश्चन की तरफ आता हूँ। ये तो थे एटम्स, और आपको पता है कि एटम्स आप सिर्फ काउंट कर सकते हैं कोवेलेंट कंपाउंड के अंदर, राइट। अभी अगर मैं आ जाऊं आयोनिक कंपाउंड के ऊपर तो उसमें थोड़ा सा अब आपको चेंज मिलेगा। कैसे जी, ज़रा देखिएगा। ये सोडियम कार्बोनेट है बेटा सॉलिड फॉर्म में, और आप जब इसको वाटर में डालेंगे तो it will ionize into sodium ion and carbonate ion. मेरा क्वेश्चन ये है कि find the total number of ions when you dissolve 10 gram of sodium carbonate into water. ये जी क्वेश्चन। अब ये एक बात बेटा अपने जहन में बैठा लें कि जब भी आइंस की बात होगी तो ये लाजमी है कि आप इक्वेशन लिखेंगे, उसके बगैर आप नहीं फाइंड आउट करेंगे, कभी भी मिस्टेक हो जाएगी, ठीक है। तो जब भी वो आपसे आइंस की बात करे कि find the total number of ions, तो आपको इक्वेशन लिखनी होगी। इस इक्वेशन में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है बेटा इसको समझने में कि ये सोडियम कार्बोनेट एक सॉल्ट है, मैंने उसको वाटर में डाला तो वाटर क्या करेगा, इसके आइंस को स्प्लिट करेगा, सोडियम आइन अलहदा, कार्बोनेट आइन अलहदा, और बैलेंसिंग के लिए मैंने यहाँ पर दो सोडियम थे तो पीछे टू लगा दिया है, और कार्बोनेट आइन ऐसे आ गए। और अब मैं ये कह रहा हूँ, क्वेश्चन ये कर रहा हूँ कि आप जब 10 ग्राम सोडियम कार्बोनेट वाटर में डालेंगे, 10 ग्राम सोडियम कार्बोनेट आप जब वाटर में डालेंगे तो कितने आइंस प्रोड्यूस होंगे, find the total number of ions. बेटा क्वेश्चन समझ आ रहा है आपको? जी बेटा क्वेश्चन समझ आ रहा है या नहीं?
जी सर।
अच्छा, अब आपने आइंस बताने हैं तो हम इक्वेशन के लेफ्ट साइड पर देखेंगे या राइट साइड पर?
जी सर।
राइट साइड पर, क्योंकि आइंस तो राइट साइड पर बन रहे हैं। बट आपको मैंने अभी बताया है कि केमिस्ट्री के अंदर जो हमारी करेंसी है वो मोल है। आपने हमेशा जो आपके पास गिवन इंफॉर्मेशन होगी पहले उसको मोल में कन्वर्ट करना है। तो बेटा पहला हमारा टारगेट ये होगा, स्टेप नंबर वन, या आप इसको ऐसे ही लिखते जाएंगे कि मैस को आपने मोल में कन्वर्ट करना है। और कैसे कन्वर्ट करना है, बड़ा सिंपल है। आप यहाँ लिख लें गिवन और रिक्वायर्ड। गिवन क्या है जी हमारे पास यहाँ पर मैस, और रिक्वायर्ड हमें क्या है कि इस 10 ग्राम ऑफ सोडियम कार्बोनेट के मोल निकालने हैं। This is the required. तो अब एक मोल सोडियम कार्बोनेट का कितना मैस होगा जी, 1 मोल ऑफ सोडियम कार्बोनेट। तो इसका एम आर निकाल लेते हैं जी, formula mass, sorry formula mass. M R क्यों नहीं बोलूंगा भाई, एम आर का वर्ड क्यों गलत है इसके लिए, क्योंकि this is not an covalent compound, this is ionic compound. Covalent compound के लिए हम मॉलिक्यूलर मैस के वर्ड यूज करते हैं, आयोनिक कंपाउंड के लिए फार्मूला मैस। और फार्मूला मैस आप तमाम कंपाउंड्स के लिए भी यूज कर सकते हैं, कोवेलेंट और आयोनिक। तो बेटा यहाँ पर इसका जब हम फार्मूला मैस निकालेंगे तो there are 2 sodiums, 1 carbon and 3 oxygen. इनकी वैल्यूज पुट करते हैं जी, सोडियम 23, कार्बन 12 और ऑक्सीजन है 16। कोई बच्चा है जो जल्दी से इसको सॉल्व कर ले भाई? 23 टाइम्स 2 46 हो गया, प्लस 12 हो गया, और 16 टाइम्स 3 48, और इसको ऐड कर ले बेटा 48 प्लस 12 प्लस 46, तो ये 106 आ गया जी। तो 1 मोल ऑफ सोडियम कार्बोनेट का जो मैस है वो 106 ग्राम है जी, ठीक है। 106 gram of sodium carbonate makes 1 mole. तो 10 ग्राम कितना बनाएगा? तो 10 ग्राम मेक्स एक्स मोल। यहां से बेटा हम एक्स को फाइंड आउट कर लेंगे। तो नेक्स्ट उसके अंदर x is equal to 10 divided by 106, 0.094। बेटा ये मोल्स याद रखिएगा, these are the moles of sodium carbonate. यहां तक क्लियर है भाई? यहां तक किसी को प्रॉब्लम तो नहीं है कि मैंने मोल कैसे फाइंड आउट किए? ये बताएं जी।
जी सर।
अच्छा, अब बेटा मैं यहाँ पर ना आसानी के लिए, अब आपने 10 को नहीं पढ़ना, अब आपने कहना है कि find the total number of ions when you dissolve 0.094 moles of sodium carbonate into the water. Equation मैं नीचे फिर लिख देता हूँ, इसके नीचे मैं लिख देता हूँ moles of Na2CO3। Equation देखिए बेटा, इक्वेशन ये है, बेटा पहला काम हम ये करते हैं कि हम इस इक्वेशन को रीड करते हैं जी। इक्वेशन को रीड कैसे किया जाता है? मैं इस इक्वेशन को रीड ये करूंगा बेटा, when I dissolve one mole of sodium carbonate, ये जो बेटा पीछे कॉफिशिएंट लगा होता है ना, ये मोल को बताता है। Na2CO3 के पीछे कुछ नहीं लगा हुआ तो इट मीन वन है कि जब मैं एक मोल सोडियम कार्बोनेट डिसॉल्व करूंगा, one mole of sodium carbonate, it produces how many moles of sodium ion बेटा? How many moles of sodium ion? Two. And how many moles of carbonate ion बेटा? वन। बेटा ये बात समझ आ रही है जो मैं इस इक्वेशन को रीड कर रहा हूँ कि how to interpret the equation. Interpret कैसे करते हैं इक्वेशन को कि one mole of sodium carbonate produces two mole of sodium ion and one mole of carbonate ion. तो मैं चले नीचे हेडिंग दे देता हूँ इसकी भी, इंटरप्रेट द इक्वेशन या by interpreting the equation, by interpreting the equation कैसे है कि one mole of Na2CO3 produces three moles of ions. क्या आप लोग इस स्टेटमेंट से एग्री करते हैं या नहीं करते, मुझे ये बताएं जी। क्या आप लोग इस स्टेटमेंट से एग्री करते हैं कि जो मैंने अभी लिखी है कि one mole of sodium carbonate produces three moles of ions?
Ji sir.
कैसे जी, थ्री कैसे हो गया?
सर दो सोडियम के और एक कार्बोनेट के।
यस, तो टोटल नंबर ऑफ आइंस बेटा आपके पास थ्री हैं, एक दो मोल सोडियम के हैं और एक मोल कार्बोनेट का है, जिससे आपको पता चलेगा कि total number of ions are three. तो एक मोल सोडियम कार्बोनेट तीन मोल प्रोड्यूस करके दे रहे हैं। तो बेटा आपने सारा काम कर लिया यहाँ पर। मैं इसको फिर इस तरीके इस तरीके से लिख देता हूँ कि one mole of Na2CO3 gives three moles of ions. बेटा आपने कितने मोल निकाले थे जी सोडियम कार्बोनेट के, जरा ऊपर देखें, जीरो पॉइंट, हाँ तो आपने इसमें बताना है, देखें वो कह रहा है find the total number of ions.
Zero point nine four.
जब इतने मोल डिसॉल्व करेंगे 0.094, तो 0.094 moles of sodium carbonate produces how many ions? बेटा थ्री टाइम्स इसका ज्यादा होगा, मैंने लेकिन एक्स कर दिया कि एक मोल सोडियम कार्बोनेट तो तीन आइंस दे रहा है, तीन मोल्स दे रहा है जी, लेकिन 0.094 मोल सोडियम कार्बोनेट के कितने आइंस देगा? एक्स। तो यहां से हम इसको क्रिस क्रिस क्रॉस कर लेते हैं, x is equal to three into zero point zero nine four. बेटा ये कितने मोल्स बन रहे हैं जी बताएं जरा।
Total moles of ions जिसको मैं एक्स कह रहा हूँ, अगर मैं इसको मल्टीप्लाई करूँ three time zero point zero nine four तो ये बेटा आ जाएगा आपके पास zero point two eight two moles of total ions. ठीक है जी, यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम है तो मुझसे पहले पूछिए जी। मैं इसको पेज को छोटा करता हूँ ताकि आप लोगों के सामने पूरा क्वेश्चन आ जाए जी। ये जी देखें, ये पूरा क्वेश्चन आ गया, आप इसकी पिक्चर भी ले सकते हैं। लेकिन मुझे कौन बताएगा जी अभी आंसर आ गया या नहीं आया, ये मुझे बताएं बेटा, ये आंसर है या नहीं है, ये मुझे बताएं जी। Is it answer?
Sir इसे भी six point zero two into ten twenty multiply करना है।
हाँ जी, well done, well done, बिल्कुल बेटा, क्योंकि देखिए क्वेश्चन जरा गौर से पढ़िएगा। फाइंड द टोटल नंबर, मैंने नंबर मांगा है। अगर मैं यहाँ लिखता ना कि find the total moles of ions, अगर मैं ये लिख देता कि find the total moles of ions, तो फिर तो बात बिल्कुल ठीक थी, आपने ये टोटल मोल बता दिए हैं, ये हैं टोटल मोल्स। अगर मैं लिखता ना टोटल मोल्स, तो बेटा देखिए कैसे निकाला है, फिर सुने। मैंने पहले 10 ग्राम को मोल में चेंज किया, 10 ग्राम सोडियम कार्बोनेट को मोल में, फिर इक्वेशन से हेल्प ली कि एक मोल सोडियम कार्बोनेट कितने आइंस बनाता है। इक्वेशन ने मुझे बताया कि एक मोल सोडियम कार्बोनेट 3 मोल बना रहा है, तो फिर मैंने क्या किया कि 0.094 कितने बनाएगा, टाइम्स 3 बनाएगा, मल्टीप्लाई कर लिया। तो ये जो मेरे पास अभी मोल्स आए हैं, ये जो मेरे पास आंसर आया ये मोल्स में है, ठीक है। अब मैंने नंबर बताना है, तो मुझे ये पता है कि बेटा एक मोल, एक मोल जो आयन होता है, 1 मोल ऑफ आयन,
सर आपकी आवाज़ आपकी आवाज़ कट रही है।
बेटा मैं ये कह रहा हूँ कि अभी ये जो मैंने आंसर निकाला है, ये जो मैंने यहाँ पर 0.282 निकाला है, क्या ये आंसर है या नहीं, ये मुझे बताएं पहले। जी बेटा, हेलो बेटा, आवाज़ कट रही है? Hello hello hello,
सर आपकी आवाज़ बहुत कट रही है।
वेट में वेट ए मिनट बेटा, मैं ज़रा नेट को ठीक कर लूँ, वेट।
जी बेटा अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो
जी सर।
अच्छा बेटा अब आवाज़ आ रही है देखें। जी बेटा अब आवाज़ आ रही अच्छा बेटा अब हम देखें मैं ये कह रहा था कि ये आंसर नहीं आया बेटा आपके पास ये भी मोल्स हैं ठीक है?
जी सर या।
हमने तो नंबर में आंसर देना है तो मैं अभी बेटा इसको आगे फॉरवर्ड आपको बता रहा हूँ कि क्या करना है कि one mole one mole of any ion कि बेटा कोई भी आप आइन लेना आइन उसके एक मोल में कितने पार्टिकल्स कितने आइंस आएँगे? 6.02 टेन की पावर 23 तो कोई भी आइन का एक मोल हो उसमें इतने बेटा आइंस आते हैं। तो हमने इसके अंदर बताना है कि टोटल नंबर ऑफ़ आइंस कितने हैं। 0.282 मोल्स में। तो एक मोल में 6.02 टेन की पावर 23 आइंस हैं तो 0.282 मोल्स में कितने आइंस आएँगे? एक्स आइंस आएँगे। तो यहाँ से बेटा आप बेसिकली इसको एवोगैड्रोस नंबर से बस मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास टोटल नंबर ऑफ़ आइंस आ जाएँगे। जी बेटा, मुझे ये बताएँ कि ये यहाँ तक क्लियर है ताकि नेक्स्ट क्लास में हम फिर इससे आगे फॉरवर्ड करें।
जी सर।
ठीक है बेटा, मैंने रिकॉर्ड भी कर लिया है, मैं इसको।